तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jaiv praudyogiki सिद्धांत एवं प्रक्रम के most important questions. क्या बात करने वाले हैं? Most important question, ठीक है। jaiv praudyogiki के काफी बच्चे डिमांड कर रहे थे। देखो jaiv praudyogiki का one shot video चैनल पर अपलोड है, आप लोग जा करके one shot video को जा करके देख लीजिए, ठीक है। और आपको बता दें, आपकी जानकारी के लिए भैया बता दें कि class 12th biology के जितने भी important questions हैं ना, वो सभी करा दिए गए हैं और वो सभी आपके कहाँ पर, वो सभी आपके चैनल की playlist पर अपलोड हैं, ठीक है। आप लोग playlist नहीं चेक करते हो और नीचे कमेंट बॉक्स में बहुत ढेर सारा कमेंट करते हो, बहुत ढेर सारा आप लोग फ़ोन करते हो, मैसेजेस करते हो, ईमेल कर देते हो, है ना। हमारा काउंसलर परेशान हो जाता है बेचारा बात करते करते। तो देखो क्या है कि playlist पर जाओ, वहीं पर चेक करो, ठीक है, वहीं पर आपके सारे वीडियोस हैं। और अगर आपके playlist पर वीडियोस नहीं मिल रहे हैं, आप कहीं भी मतलब चेक नहीं कर पा रहे हो ना, तो क्या करना है, आपको टॉपिक का नाम यूट्यूब में लिखना है, जैसे आप लोग सर्च करते हो, उसके बाद आपको Bioaman लिख देना है। आपको सभी biology के वीडियोस भैया Bioaman के साथ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलो अब बता दें आपको कि 70% बच्चे सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उन 70% में आप लोग भी हो। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और वो जो बेल नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन वाला घंटा, उसको दबा लो जल्दी से, उस, उस घंटे को दबा लो, ठीक है, उस घंटे को दबा लो, बहुत काम की चीज़ है। और 30% बच्चे ही सब्सक्राइब करते हैं और ये नॉट सब्सक्राइब्ड होते हैं, ठीक है। और इन 30% में 15% तो नोटिफिकेशन बेल को ही नहीं ऑन करते, तो आप लोग नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लिया करो, ठीक है। तो चलो फाइनली आज का वीडियो यहीं पे हम लोग शुरू करते हैं कि jaiv praudyogiki सिद्धांत एवं प्रक्रम के most important questions जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो चलिए बिना देर के हुए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं jaiv praudyogiki, ठीक है, jaiv praudyogiki सिद्धांत एवं प्रक्रम के सवाल देखने वाले हैं, ठीक है। जितने भी important question हैं उनको हम यहाँ पे देखेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन क्या बोलता है कि डीएनए लाइगेज क्या काम करना है। तो भैया लाइगेज, गेज जो होता है वो क्या करता है, जोड़ने का काम करता है ना। ट्रैक्टर से ट्राली का गेज है ना, और बहुत सी गेज होती हैं, तो गेज क्या करता है, जोड़ने का काम करता है। तो डीएनए लाइगेज यह एंजाइम दो डीएनए विखंडों के चिपचिपे सिरे की सहबंध की तरह जोड़ने का काम करता है। एक खंड ये है, एक खंड ये है, इसके अंदर डीएनए लाइगेज एंजाइम लगा दोगे तो ये पूरा एक खंड हो जाएगा, ठीक है, जुड़ गया। क्लियर है। चलो प्लाज्मिड का मुख्य उपयोग लिखिए। प्लाज्मिड का मुख्य उपयोग कहाँ पर होता है? तो प्लाज्मिड का, प्लाज्मिड का मुख्य उपयोग क्लोनिंग संवाहक यानी कि क्लोनिंग वेक्टर के रूप में किया जाता है। ठीक है, जो प्लाज्मिड होता है, प्लाज्मिड का जो है, जो उपयोग होता है, मेनली जो उसका उपयोग होता है वो क्लोनिंग वेक्टर के रूप में उसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, फिर देखिए बाह्य डीएनए और संवाहक डीएनए के मिश्रण में बनने वाला डीएनए क्या कहलाता है? एक जो बाह्य डीएनए और एक संवाहक डीएनए। देखो यहाँ पे एक बाह्य डीएनए का मतलब क्या हुआ, जैसे आपके शरीर से एक डीएनए निकल लिया गया ये, अब इस डीएनए में कुछ खराबी थी उसको इतना काट दिया गया, फिर एक अलग से डीएनए लगाया गया इसके अंदर। ठीक है, जैसे ये डीएनए आपका शरीर का है ये, फिर इसके अंदर एक अलग डीएनए लगाया गया है ना, तो इसको तो बोला बाह्य डीएनए, और जो लगाया गया उसको संवाहक डीएनए। इसको क्या बोलते हैं? जब इससे बना डीएनए को हम लोग बोलते हैं, बताइए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बताया था ना, इससे बने डीएनए को बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए, बताया था ना यहाँ पे आपको। तो ये है आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्लियर है, कौन सा डीएनए? रिकॉम्बिनेंट डीएनए। चलो प्रश्न नंबर 10 देखो, प्रतिबंध एंजाइम का कार्य लिखिए। प्रतिबंध एंजाइम क्या कार्य करता है? तो प्रतिबंध एंजाइम क्या करता है कि डीएनए के न्यूक्लियोटाइड के अनुक्रमों को तोड़कर द्विसूत्री डीएनए का विदलन करता है। जो द्विसूत्री डीएनए होता है उनके न्यूक्लियोटाइड को तोड़ करके उन्हें अलग कर देता है। जैसे ये है तो उनको ऐसे ऐसे कर देता है। ठीक है, तो प्रतिबंध एंजाइम क्या करता है? डीएनए के न्यूक्लियोटाइड को तोड़ करके द्विसूत्री डीएनए का विदलन करता है। क्लियर है भैया? चलो यार और आगे देखते हैं। आगे है अपना कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पर टिप्पणी कीजिए, है ना। टिप्पणी बोल रहा है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। मैंने जब इसको चैप्टर पढ़ा रहा था तो वहाँ पे मैंने आपको बहुत क्लियर कट तरीके से बताया था, है ना। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पर अब इसमें टिप्पणी करना है, ठीक है। जेल विद्युत कण संचलन तकनीकी समझाना है, ठीक है, कि जेल विद्युत कण संचलन क्या होता है। तो देखो जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जेल विद्युत का संचलन से आप क्या समझते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। डीएनए खंड का पृथक्करण एवं विगलन की तकनीक को संक्षेप में वर्णन कीजिए, 2019 के अंतर्गत आया था, ठीक है। बच्चे बताओ, मैंने इसको समझाया था ना यार, तुम लोग बोर हो रहे हो क्या? ये चैप्टर देखो थोड़ा सा, थोड़ा सा कम इंटरेस्टेड है, तो क्या तुम लोग बोर हो गए? हम्म? ऐसे बोर नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि जो पढ़ाई होती है वहाँ से हम हमेशा कुछ नया सीखने का प्रयास करते हैं, ठीक है। आप देखो, आप जब मेरे साथ पढ़े हो, वन शॉट वीडियोस देखे, तो वहाँ से आप हमेशा कुछ क्या किए, आपने हमेशा वहाँ से कुछ नया सीखा, है ना। नया सीखने का प्रयास नहीं किया, आपको वहाँ पर नया कुछ ना कुछ सीखने को मिला ही, ठीक है। अब देखो, डीएनए अणु को क्या बोलते हैं, डीएनए अणु को प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज द्वारा खंडित करके, खंडित करने के बाद ख-, खंडों को पृथक करने की कार्य विधि को जेल विद्युतकरण संचलन कहते हैं। और जैसे वहाँ पे बहुत ढेर सारे डीएनए हैं, ठीक है, बहुत ढेर सारे डीएनए हैं बड़े-बड़े। अब क्या किया आपने, उनको इन प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज के द्वारा खंड कर दिया, उनको प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस के द्वारा खंड खंड चकना चूर कर दिया, है ना, खंडित कर दिया। अब जब भैया तुमने खंडित कर दिया तो क्या होता है, तब उन डीएनए को उन खंडों से अलग करना। अब जैसे आपने चावल बनाया तो चावल को समझ लो डीएनए है, है ना, किसमें बनाया, कुकर में बनाया, तो बहुत चावल बना दिया तुमने तो, है ना। अब क्या होगा, कुकर में चावल बहुत हो गए, इसलिए अब तुमको वहाँ से एक एक चावल को अलग करना है। अब वही अलग करने की क्रिया जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है, या फिर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा किया जाता है, क्योंकि डीएनए के खंड ऋणात्मक आवेशित होते हैं। आपको पता है कि जो डीएनए होता है वो निगेटिव चार्ज होता है, ऋणात्मक आवेशित होता है। अंत, अंतः, अंतः माध्यम में विद्युत क्षेत्र बनने पर इसे बलपूर्वक धनपूर्वक की ओर भेजा जाता है, है ना, बलपूर्वक ध्रुव की ओर यानी कि एनोड की ओर भेजा जाता है। जो माध्यम होता है जहाँ पे इसे रखा जाता है, एगोरेज जल भरा जाता है, ठीक है, वहाँ पे इसे बलपूर्वक एनोड यानी कि ध्रुव की ओर भेजा जाता है, ठीक है। माध्यम के रूप में एक लवणीय जल के शैवाल से प्राप्त एगोरेज का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। माध्यम, माध्यम में क्या प्रयोग किया जाता है, एगोरेज का प्रयोग किया जाता है, जो कि एक समुद्री शैवाल है। क्या है, समुद्री शैवाल है, और एगोरेज जल का प्रयोग किया जाता है। क्लियर है? चलो यार, लगातार कंटिन्यूस आप लोग की क्लास हो रही है इसलिए नींद आ रही है मेरे को, थोड़ा सा लग रहा है। प्लाज्मिड कहाँ पाए जाते हैं, इनके क्या उपयोग हैं? भैया प्लाज्मिड के बारे में पूछा है दो हज़ार सत्रह, सोलह सत्रह में, दो हज़ार सत्रह, सोलह सत्रह अठारह में, दो हज़ार अठारह बीस में, दो हज़ार ग्यारह बारह में, दो हज़ार बीस के अंदर, ठीक है। प्लाज्मिड कहाँ पाए जाते हैं, प्लाज्मिड वेक्टर पर टिप्पणी कीजिए। प्लाज्मिड क्या है, P B R three two two है ना, बॉलीवर और रोड्रिग्यूज कितने बार, तीन सौ बाईसवें बार प्रयोग में उनका ये जो प्लाज्मिड इसको सफल हुआ है। सोचो, बॉलीवर और रॉड्रिग्यूज इसी को बोलते हैं। पी से प्लाज्मिड, बी से बॉलीवर, रेड्रिग्यूज 332 बार प्रयोग में हुआ। तो जो P B R three two two बना 332 बार प्रयोग किए हैं। और मुझे लगता है आज कोई अगर इंडियन होता ना उसकी जगह छोड़ के चला आता। इंडियन कितने बार प्रयोग करके, मुश्किल दो बार, तीन बार, चार बार, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच बार, ज़्यादा से ज़्यादा दस बार, ज़्यादा से ज़्यादा पचास बार से ज़्यादा बार नहीं, है ना, वो अपना दिशा ही बदल देगा। प्लाज्मिड की व्याख्या कीजिए, इसका उपयोग बताइए, प्लाज्मिड पर टिप्पणी लिखिए, इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। क्लियर है? चलिए देखते हैं प्लाज्मिड क्या होता है, प्लाज्मिड वेक्टर क्या होता है। सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, प्लाज्मिड वेक्टर। प्लाज्मिड जीवाणु कोशिका में प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। जो प्लाज्मिड होते हैं वो बैक्टीरिया की सेल में पाए जाते हैं। कहाँ पर पाए जाते हैं ये कंफर्म कर लो, तो प्लाज्मिड बैक्टीरिया सेल के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। यदि एक दोहरे स्टैंड वाला डीएनए अणु जो केंद्रकाभ, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियोइड के बाहर स्थित है। प्लाज्मिड क्या होता है? प्लाज्मिड वो होता है डीएनए में गुणसूत्री डीएनए पाया जाता है। गुणसूत्री डीएनए के अलावा जीवाणु कोशिका में पाया जाने वाला जो डीएनए होगा वो प्लाज्मिड होगा, ठीक है। आप देखो प्लाज्मिड की प्रकृति स्वतंत्र होती है, प्रतिकृति स्वतंत्र होती है, यानी कि वो स्वतंत्र ये प्रतिकृति करता रहेगा, स्वतंत्र ये एक से एक से दो से तीन से चार से पाँच इस तरह बनता रहेगा, ठीक है। जीवाणु प्लाज्मिड में केवल कुछ ही जीन होते हैं जो कई बार लैंगिक जनन से संबंधित होते हैं, ठीक है। जो जीवाणु प्लाज्मिड होता है उसके अंदर कुछ ही जीन होते हैं, मतलब ज़्यादा जीन भी नहीं पाए जाते हैं, आसान होता है भैया इसमें काम करना, ठीक है। इन जीनों को जीवाणु कोशिका की अन्य जैविक प्रक्रियाओं में कोई भूमिका नहीं होती है। ये जो जीन पाए जाते हैं इनको जीवाणु कोशिका के अंदर जो भौतिक क्रियाएं होती हैं उनमें कोई इनकी भूमिका नहीं होती है, ठीक है। इनमें उपस्थित जीन्स प्रतिरोधी पदार्थों के निर्माण, किण्वन आदि क्रियाओं का नियमन करते हैं। जो जीन जीन्स में उपस्थित रहते हैं, ठीक है, प्लाज्मिड के अंदर ये गोल अलग गोल वाला डीएनए होता है ना, गोल गोल डीएनए, तो इसके अंदर जो, जो जीन्स होते हैं वो प्रतिरोधी पदार्थों के निर्माण, किण्वन आदि क्रियाओं का नियमन करते हैं, ठीक है। स्वनियंत्रण, स्वनियंत्रित प्रतिकृति गुण होने के कारण दो प्रकार के प्लाज्मिड्स ज्ञात हैं। क्या है कि स्वनियंत्रित प्रतिकृति गुण होने के कारण दो प्रकार के प्लाज्मिड इसमें से ज्ञात हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के प्लाज्मिड ज्ञात हैं। चलो आ जाओ, पहला प्लाज्मिड देख लो। पहला है एकल प्रतिलिपि प्लाज्मिड। एकल प्रतिलिपि प्लाज्मिड मतलब इस ये प्लाज्मिड सिर्फ एक बार ही प्रतिलिपि करेगा। ये आया, ये बना दिया, खत्म इसका काम अब, है ना। देखो प्रतिकृति करके एक ही प्रतिलिपि बनाता है। एकल प्रतिलिपि प्लाज्मिड जो होता है वो प्रतिकृति करके एक ही प्लाज्मिड बनाता है। सेकंड में है बहुप्रतिलिपि प्लाज्मिड, ठीक है। बहुप्रतिलिपि प्लाज्मिड क्या करता है कि एक से अधिक प्रतिलिपियां बनाता है। बहुप्रतिलिपि प्राणी क्या कर, ब, ब, वो सॉरी, प्लाज्मिड क्या करता है, वो एक से अधिक प्रतिलिपि बनाता है। प्रतिलिपि को मतलब समझ रहे हो, मतलब एक से अधिक बार वो अपने आप को विभाजित कर लेता है, ठीक है, वही होता है बहुप्रतिलिपि प्लाज्मिड, ठीक है। देखो इस प्रकार की एक जीवाणु कोशिका के परिणाम स्वरूप प्रायः 10 से 12 प्लाज्मिड पाए जाते हैं। ये जो बहुप्रति प्लाज्मिड होते हैं ना, वो जीवाणु कोशिका में लगभग कितना 10 से 12 पाए जाते हैं और कभी-कभी इनकी संख्या 1000 तक भी होती है, ठीक है। ऐसे प्लाज्मिड का उपयोग क्लोनिंग साधन के रूप में किया जाता है। ये जो प्लाज्मिड होते हैं इनका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, क्लोनिंग साधन यानी कि वेक्टर क्लोनिंग, है ना, क्लोनिंग वेक्टर के रूप में किया जाता है। क्लियर है। चलो, प्लाज्मिड की एक विशेषता है कि इसका डीएनए विजातीय डीएनए खंड से जुड़कर भी दूसरी कोशिका में प्रवेश करने की क्षमता बनाए रखता है। प्लाज्मिड की क्या विशेषता है कि जो इसका डीएनए होता है प्लाज्मिड के अंदर, समझना, जो इस प्लाज्मिड के अंदर डीएनए है, अगर इसके अंदर दूसरा डीएनए भी डाल देंगे, विजातीय डीएनए भी डाल देंगे, तो ये प्लाज्मिड उसी विजातीय डीएनए की तरह कार्य करने लगेगा, ठीक है। ऐसे प्लाज्मिड्स ही वेक्टर के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, ठीक है। क्या होता है कि ऐसे प्लाज्मिड ही वेक्टर के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, ठीक है। और सबसे पहला अनुवांशिकी इंजन, अनुवांशिकी इंजीनियरिंग से तैयार किया गया plasmid P B R thirty thirty है, था वो थर्टी टू है, ठीक है, तथा जिसे ई कोलाई के इको आई ई प्लाज्मिड से तैयार किया गया है। किससे ये जो P B R three two two मिला है, ये हमें ई कोलाई बैक्टीरिया से मिला है, जिसका इको ई, ई वो sorry C O I E plasmid से तैयार किया गया है, ठीक है। और ये जो बी आर होता है, पी से प्लाज्मिड, बी से बॉलीबर और रॉड्रिग्यूज ने तैयार किया। ये जो प्लाज्मिड को खोजा है वो बॉलीबर और रॉड्रिग्यूज ने इस प्लाज्मिड को खोजा है, ठीक है। इस प्लाज्मिड की बॉलीबर और रॉड्रिग्यूज ने खोज की है। क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि दूसरी ओर, इसी का दूसरी ओर प्लाज्मिड जीवाणु कोशिका द्रव से मुक्त रूप से पाए जाते हैं। इसके प्लाज्मिड क्या होते हैं कि जीवाणु कोशिका द्रव से मुक्त रूप से पाए जाते हैं, ठीक है। इन्हें सहज ही यहाँ से पृथक किया जाता है। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले इन क्लोनिंग संवाहकों को संवाहकों में सभी आदर्श गुण नहीं होते हैं, ठीक है। ये जो प्राकृतिक रूप से ये जो पाए जाते हैं क्लोनिंग संवाहक, इनके अंदर संवाहकों के अच्छे गुण नहीं होते हैं, ठीक है। फिर देखो, P B R three two two संवाहक तैयार करने में भी ई कोलाई से प्राप्त प्लाज्मिड में आवश्यक गुण नहीं थे। जब हमें P B R three two two मिला, बॉलीवर और रॉड्रिग्यूज ने इसको खोजा तो भी इसके अंदर संवाहक गुण नहीं थे। ठीक है, अब इस संवाहक में टेट्रासाइक्लिन, एम्पीसिलिन के लिए प्रतिरोधी क्षमता प्राप्त की गई है। ठीक है, अब इनके संवाहक के लिए क्या किया गया है? अब इन संवाहक के लिए टेट्रासाइक्लिन, एम्पीसिलिन के लिए प्रतिरोधी क्षमता प्राप्त की गई है। सर्वाधिक उप-, उपयोग में यही प्लाज्मिड संवाहक प्रयोग में लिया जाता है। ठीक है, जब ज़्यादा मतलब काम होता है तो भैया यही प्लाज्मिड जो संवाहक है यही प्रयोग के अंदर लिया जाता है। क्या दिक्कत हो रही है आज मेरे को, सच में यार तुम लोग कंटिन्यूस क्लास मेरे को बहुत दिक्कत कर रही है यार। पता है, सुनो, देख लो आगे देख लो फिर बताता हूँ। अन्य plasmid vector P B R three two seven, P R K six four six, P C one nine four, P M B nine भी काफ़ी प्रयुक्त होते हैं। पी एम बी नाइन क्या होते हैं? पी एम बी नाइन भी काफ़ी प्रयुक्त होते हैं। देखो सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस करवा दिए गए हैं और वो वीडियोस playlist पर अपलोड हैं। कहाँ पर? वो वीडियोस हमारे playlist पर अपलोड हैं। ठीक है, तो आप लोग playlist पर जा कर के चेक करिए, playlist पर जा कर के आपको सभी वीडियोस मिलेंगे। क्लियर है? आपको सभी वीडियोस को देखने के लिए playlist को देखना होगा। क्लियर है? चलो फिर आओ, तीसरा क्वेश्चन क्या है? प्रतिबंधन एंजाइम से आप क्या समझते हैं, ये किस प्रकार कार्य करते हैं? प्रतिबंधन एंजाइम, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, प्रतिबंधन एंजाइम पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, प्रतिबंध एंजाइम क्या है, इनके कार्य लिखिए। प्रतिबंध एंजाइम क्या होते हैं, इनके कार्य लिखना है। और प्रतिबंध एंजाइम से आप क्या समझते हैं, इसके महत्व पर प्रकाश डालिए। यानी कि प्रतिबंध एंजाइम से आप लोग क्या समझते हैं। ठीक है, प्रतिबंध एंजाइम की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए तथा दो प्रकार के प्रतिबंध एंजाइम के नाम भी लिखिए। ठीक है, तो क्या करना है, दो प्रकार के प्रतिबंध एंजाइम के नाम भी लिखना है। एक्सोन्यूक्लियस तथा एंडोन्यूक्लियस के बारे में समझाइए, इनके कार्य करिए। देखिए 2020 के अंतर्गत, 20 के अंतर्गत, 2019 के अंदर पूछा गया है क्वेश्चन। ठीक है, देखते हैं प्रतिबंधन एंजाइम क्या होता है। तो ऐसे एंजाइम हैं जो डीएनए के न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम को तोड़कर द्विसूत्री डीएनए का विदलन करते हैं, है ना। द्विसूत्री जो डीएनए होता है उसके अनुक्रम को तोड़ देते हैं और उसका विदलन करते हैं, उसको अलग-अलग करते हैं। ठीक है, आज तक की जानकारी के अनुसार वैज्ञानिक के पास प्राकृतिक भेंट के रूप में यही एकमात्र ऐसा चाकू है जिसके द्वारा डीएनए संरचना को भेज सकता है, जीनस को, जीन्स को विल-, विलग कर सकता है। इसमें जीनस लिखा है ना, जीन्स होता है, जीन्स को विलग कर सकता है, क्रोमोसोम संरचना का विश्लेषण कर सकता है तथा नवीन प्रकार के डीएनए अणु तैयार कर सकता है, है ना। यही एक प्राकृतिक रूप से मिला है, ठीक है। प्राकृतिक, एक प्राकृतिक ऐसा चाकू है, ठीक है, एक ऐसा चाकू है जो डीएनए के खंडों को तोड़ देता है, जिसको अपन लोग बोलते हैं प्रतिबंधन एंजाइम, ठीक है। प्रतिबंधन एंजाइम के बारे में यार आप लोग तो तीसरे चैप्टर से ही पढ़ रहे हो, है ना। तीसरे चैप्टर से इतना पढ़ पढ़ के ऊब गए होगे ना, उबासी आने लगे जैसे मुझे आती है, है ना। देखो 1960 के दशक में डब्ल्यू आर्बर ने प्रतिबंधन एंजाइम के होने की संभावना व्यक्त की। कब? 1960 में। किसने किया? डब्ल्यू आर्बर, ठीक है। 1960 के अंदर क्या हुआ कि डब्ल्यू आर्बर ने ए, बोला कि भैया जो प्रतिबंधन एंजाइम है ना, इसकी होने की संभावना है, ठीक है। उन्होंने जानकारी दी कि जब जीवाणु भोजियों का डीएनए पोषक जीवाणु के अंदर प्रवेश करता है तो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटने लगता है। जो जीवाणु भोजी होते हैं, है ना, बैक्टीरियोफेज होते हैं, जब उनका वो डीएनए पोषक जीवाणु के अंदर उनका डीएनए पहुंचता है तो छोटे-छोटे टुकड़ों में होने लगता है। इसी आधार पर उन्होंने सिद्धांत के रूप में एक प्रतिबंधन एंजाइम की बात सोची, है ना। सोचा कि डीएनए आखिरकार छोटे-छोटे टुकड़ों में कैसे टूटता है, वो टूटता है प्रतिबंधन एंजाइम के द्वारा, ठीक है। अब देखो, प्रथम प्रतिबंधन एंजाइम मिसेल्सन या युवान, ठीक है, मिसेल्सन एंड युवान 1968 में विलगित किया गया, ठीक है, निकाला गया। मिल्थेंसन और युवान, याद रखना, मिल्थेंसन और युवान, युवान ने 1968 में इसको विलगित किया, 1968 में इसको अलग किया तथा अध्ययन किया, किंतु दुर्भाग्यवश इसके जटिल व्यवहार के कारण इसमें सफलता नहीं मिल सकी। इसका अध्ययन तो उसने किया, लेकिन दुर्भाग्यवश उसकी जो इतनी जटिल संरचना थी, उसका जटिल व्यवहार था, इसके कारण से उसको सफलता यहाँ पे नहीं मिली। सोचो, अब देखो आगे, आगे भी है कुछ, ठीक है। आगे का पॉइंट क्या है कि वर्तमान में अभी जो चल रहा है, वर्तमान में हिंड सेकंड कहे जाने वाले प्रतिबंधन एंजाइम को लगभग दो वर्ष बाद जीवाणु हीमोफ्ली, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, है ना, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी से विलगित किया गया। जो हिंड सेकंड है ना, जो हिंड सेकंड है अपना प्रतिबंधन न्यूक्-, इंडोन्यूक्लियेज एंजाइम, उसको किससे विलगित किया गया, उसको किसके खो-, किससे खोजा गया, तो खोजा गया हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी से, ठीक है। Kelly and Smith nineteen, nineteen seventy, Smith and Wilcox 1970, वैज्ञानिक नेथॉन्स ने 1971 में इस कार्य को आगे बढ़ाया। क्या किया, इस कार्य को आगे बढ़ाया। फिर देखो आर्बर, नेथन्स एवं स्मिथ को इसके लिए ही कार्यकी और औषधि में नोबेल पुरस्कार कब मिला? 1978 को इनको नोबेल पुरस्कार मिलता है, ठीक है। इसके बाद तो जल्दी जल्दी अन्य प्रतिबंधन एंजाइम को जैसे Eco R one, Eco B, Eco E, Eco P I आदि को विलगित किया गया। देर थी एक प्रतिबंधन एंजाइम खोज जाने की, ठीक है। हिंड सेकंड खोजा गया लगभग दो वर्षों के बाद, तब क्या हुआ, नए नए एंडोन्यूक्लियस खोजे जा रहे थे, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में रॉबर्ट ने 475 ऐसे एंजाइम को सूचीबद्ध किया। वर्तमान में 900 से अधिक प्रतिबंधन एंजाइम के बारे में जानकारी दी, जो जीवाणुओं के 230 से भी अधिक प्रभेद से पृथक किए जा चुके हैं, ठीक है। ये जो प्रतिबंधन एंजाइम कहाँ से प्रयोग किए जाते हैं? जीवाणुओं के अंदर, ठीक है, जीवाणुओं से इनको अलग किया जाता है। चलो आगे क्या है, आगे है कि प्रतिबंधन एंजाइम एंडोन्यूक्लिएज कहे जाने वाले एंजाइमों के बड़े समूह होते हैं। जो प्रतिबंधन एंजाइम होते हैं ना, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, वो एंडोन्यूक्लिएज, एंडोन्यूक्लिएज इसलिए बोला जाता है क्योंकि सभी प्रतिबंधन एंजाइम इसी के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। बड़े समूह होते हैं जो दो प्रकार के एक्सोन्यूक्लिएज तथा एंडोन्यूक्लिएज होते हैं। ये क्या होते हैं? ये दो प्रकार के एक्सोन्यूक्लिएज तथा एंडोन्यूक्लिएज होते हैं और अपने कार्य के अनुसार इन एंजाइम्स को वर्ग, है ना, यानी कि टाइप वन या फिर वर्ग सेकेंड, वर्ग थर्ड में रखा जाता है ना। इनको मतलब अपने समझने के अनुसार इनको रख लिया जाता है, भैया हिंड सेकेंड, हिंड थर्ड, है ना, तो वो लोग खुद समझ जाते हैं, ठीक है। इनसे वर्ग फर्स्ट का प्रतिबंधन एंजाइम डीएनए को कुंडलित, है ना, डुअल स्टैंडर्ड अरूपांतरित पहचान अनुक्रम अनमोडिफाइड रिकॉग्निशन सीक्वेंस पर क्रिया करता है और डीएनए अणु के साथ कुछ दूरी पहुंचकर लगभग एक से पाँच हज़ार न्यूक्लियोटाइड्स के बाद एक ही सूत्र का विदलन करता है। मतलब इसका कुछ सभी जो प्रतिबंधन एंजाइम है उनका कुछ कुछ एरिया निश्चित है, है ना, इस एरिया तक ही वो डीएनए अणु को काटेंगे। तो ये जो वर्ग फर्स्ट वाले एंजाइम है वो क्या करते हैं, वो डीएनए अणु के एक से लगभग एक हज़ार से पाँच हज़ार न्यूक्लियोटाइड के बाद ही उस सूत्र का अलग करते हैं, ठीक है। और लगभग पचहत्तर अणु न्यूक्लियोटाइड का लंबाई में अवकाश उत्पन्न करता है और पचहत्तर अणु क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड की लंबाई के अंदर अवकाश उत्पन्न करता है। यह पहचान स्थल भी यादृच्छिक हो, हो या आभासिक हो, ठीक है, यादृच्छिक ही आभासित हो, ठीक है। इसके लिए magnesium ion, ATP, adenosine triphosphate तथा एस एस एडिनोसिल मेथ, मेथ, मेथियोनिन, है ना, मेथियोनिन बोलते हैं इसको, मेथायोनिन, ठीक है, एस एडिनोसिल मेथायोनिन को
फैक्टर्स यानी कि कोफैक्टर्स यानी मेथायोनिन को फैक्टर्स की आवश्यकता होती है, ठीक है। इस प्रकार ये जीनी अभियांत्रिकी के लिए कुछ अविशेषीकृत विदलन स्थल के कारण उपयुक्त नहीं समझ आते हैं, ठीक है। यानी कि सबको सबको जीनी अभियांत्रिकी के अंदर उपयोग में नहीं लाया जाता है, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ जैव प्रौद्योगिकी से महत्वपूर्ण प्रश्न जिनकी बोर्ड एग्जाम में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, ठीक है। और सभी वीडियोस को देखने के लिए चैनल की playlist चेक करिए, क्योंकि playlist पर ही बच्चे सभी वीडियोस वहाँ पर अपलोड हैं, ठीक है। तो चलिए देखते रहिए, मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Wish you all the best, thank you.